बात कुछ और हम खबरों के करेंगे राश्ट्यों सेवक संग प्रमुक मोहन भागवत आज गुमला की विशुनपूर प्रखंट अस्टरत विकास भाट्य के मुख्याले में ग्राम अस्तरे कारिकर्टा समीलन में शामिल हुए कल के हम ये बात करें और इस तोरार उन्होंने विकास और प्रगति को लेकर एहम बाते कहीं अपने संगोदर में मोहन भागवत ने कहा कि प्रगति का कोई भी आंत नहीं है मोहन भागवत ने कहा कि आज लोग सुपरमैन बनना चाहते हैं वो यही नहीं रुकते फिर वो देवता बनना चाहते हैं फिर भगवान लेकिन भगवान कहते हैं कि वो विशुरूप है और ये कोई नहीं जानता कि इससे बड़ा कुछ है भी या फिर नहीं क्योंकि विकास का कोई अंत नहीं है तो वहीं उन्होंने कहा कि देश की भविशे को लेकर कोई चिंता नहीं क्योंकि कई लोग उसकी बहतरी के लिए काम कर रहे हैं जिसके नतीजे सामने आएंगे सुनिये कि अगे बढ़ने को कई अंतों काई इतना आगे इतना आगे जिसका कोई छोर नहीं जहां पूर्ण का ही मर्यादाओं सीमाओं की डोर में विकास एक ऐसी चीज यह तक विकास करना सोच की विकास करिया वहां गय पहुंचने के बाद दिखता है कि इसके भी आगे तो मनुष्य है लेकिन मानवता नहीं इंसानियत नहीं है वह मनुष्य बन जाए असली पहले वहां जाने के पास उसको लगता है लेकिन मनुष्य से कोई होते है अति मानव सुपर्मैन कहें सुपर्मैन फिल्मियों गर्मिकति उसमें दिखाते हैं कि अलोकिक शक्तिया जिनके पास होती है तो फिर मनुष्य अलोकिक बनना जाता है सुपर्मैन बनना जाता है अति मानव बनना जाता है लेकिन वहां रुपता नहीं उसको लगता है कि देव बनना चाहिए तो देवता बनना और भगवान कहता है कि मैं तो विश्व रूप हूँ, अभी तो आपको एक रूप में दिख रहा हूँ, लिकिन मेरा जोग सारे विश्व में व्यापत, ऐसा बिना आकार का रूप है, वो असलीम है, वो वहाँ भी कुछ है क्या रूपने की जगह, कि वहाँ से भी आगे तो RSS प्रमुक मोहन भागवत को आपने सुना और देखिए, देनिक भासकर इस वक्त मेरे पासे फ्रंट पेच में इस ख़वर को जगा दी गई है, हेडलाइन दी गई है, कि इंसान देवता बनना चाहते हैं, पर ये प्रगति का अंत नहीं, और उनकी तरफ से तमाम बातो का दिकर क्या गया, मोहन भागवत ने कहा कि बाहर और अंदर का विकास जारी रखें, RSS प्रमुक मोहन भागवत ने ये भी कहा कि इंसान लौकिक है, और वो भगवान बनना चाहते हैं, लेकिन कारेकरताओं को कभी ये समझना नहीं चाहिए, कि बस हो गया है, उन्हें लग पहुशने के बाद दिखता है कि इसके भी आगे है, यानि कि आगे लगतार बढ़ना चाहिए, तो मनुश्य है लेकिन मानुवता नहीं, इंसानियत नहीं है, ऐसे में उसे पहले असली मनुश्य बनना चाहिए